नमस्कार दोस्तों, Test Kitab में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Sunny Yadav. तो आइए आज हम भारतीय संविधान में अपना अध्याय शुरू करेंगे संसद के अंतर्गत, जिसमें हमें पढ़ना है आज लोकसभा। इससे पूर्व हम राज्यसभा के विषय में विस्तार से चर्चा कर चुके थे, तो आज हम देखते हैं लोकसभा के विषय में। तो सबसे पहली बात कि लोकसभा के विषय में जो बताया गया है तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यासी में बताया गया है और इस जो अनुच्छेद 80 था उसमें राज्यसभा के विषय में बताया गया था। तो अगर हम बात करें लोकसभा के विषय में तो ये है कि लोकसभा को अस्थायी सदन, निम्न सदन, प्रथम सदन व लोकप्रिय सदन के नाम से भी जाना जाता है। यानी कि ये सभी के सभी इसके नाम है। अस्थायी सदन, आपको पता है कि राज्यसभा स्थायी है, परमानेंट है, वो कभी भंग नहीं होती। और आपको ये पता है कि लोकसभा हर पाँच साल बाद भंग हो जाती है, तो इस वजह से एक कैसा सदन हो गया, तो ये आपका अस्थायी सदन है। उसे उच्च सदन कहा जाता है तो इसे निम्न सदन कहा जाता है। इसे प्रथम सदन क्योंकि वो सेकंड सदन माना जाता है। और लोकप्रिय सदन का मतलब है मतलब जनता का प्रिय, यानी यहाँ के यहाँ पे जो लोग चुन के आते हैं वो सीधे जनता के द्वारा चुनकर भेजे जाते हैं, इस वजह से इसे लोकप्रिय सदन भी कहा जाता है। उसके बाद हमारा अगला बिंदु है, अगला बिंदु है हमारा लोकसभा को पहले हाउस ऑफ कॉमन के नाम से जाना जाता था। उन्नीस सौ चौवन में इसका नाम बदलकर लोकसभा कर दिया गया। यानी कि पहले इसका नाम हाउस ऑफ कॉमन था, जैसे राज्यसभा का नाम काउंसिल ऑफ स्टेट था, इसी प्रकार इसका नाम हाउस ऑफ कॉमन था। और जो इसका नाम बदलकर उन्नीस सौ चौवन में क्या कर दिया गया, तो राज्यसभा कर दिया गया। अब देखिए लोकसभा की हम संरचना देखते हैं कि कितने सदस्य हैं। अगर आपसे पूछता है कि लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है, तो अधिकतम जो सदस्य हैं वो पाँच सौ बावन तक हो सकते हैं। तो अब देखिए पाँच सौ बावन, देखिए अधिकतम मतलब जो अधिकतम मेंबर हो सकते हैं वो पाँच सौ बावन। तो इन पाँच सौ बावन को क्या है, दो कैटेगरी में बांटा गया था, पाँच सौ पचास और दो। ये पाँच सौ पचास होने थे निर्वाचित और दो होने थे मनोनीत। और दो कैसे थे, ये एंग्लो इंडियन थे। तो अब आज एंग्लो इंडियन की सीट तो क्या कर दी गई, समाप्त कर दी गई। तो, तो एंग्लो इंडियन तो समाप्त हो गए। अब देखते हैं कि जो 550 निर्वाचित सदस्य थे इन्हें दो हिस्सों में बांटा गया। 530 सीटें दी गई राज्यों को और 20 सीटें दी गई आपकी केंद्र शासित प्रदेशों को। देखिए दो तो एंग्लो इंडियन होने थे, वो तो समाप्त हो गए, आज के टाइम में नहीं है। तो ये जो 550 है इन्हें भी दो हिस्सों में बांटा गया, 530 में और 20 में।
तो अब जो 530 में और 20 में बांटा गया, यानी जो 28 राज्य हैं उन्हें सीट दी गई 530 और जो हमारे वर्तमान में जो आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं उन्हें सीटें दी गई थी 20। तो इसमें क्या हो, जो राज्य थे तो राज्य केवल कितनी सीटें भर पाए, 524 सीटें भर पाए। तो राज्यों के पास आज कितनी सीटें रिक्त हैं, तो छः सीटें रिक्त हैं। लेकिन अगर केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश को सीटें कितनी दी गई थी, बीस, उन्होंने कितनी भर दी, उन्नीस, रिक्त कितनी है, एक उनके पास। तो इस प्रकार 524 और 19, इस प्रकार जो वर्तमान में लोकसभा में सदस्यों की संख्या है वो कितनी होगी आपकी, पाँच सौ तैंतालीस। अगर आपसे पूछता है लोकसभा में अधिकतम सदस्य हो सकते हैं पाँच सौ बावन। अगर आपसे पूछे लोकसभा में अधिकतम निर्वाचित सदस्य हो सकते हैं पाँच सौ पचास। आपसे पूछे लोकसभा में राज्यों से अधिकतम निर्वाचित सदस्य हो सकते हैं पाँच सौ तीस। आपसे पूछ ले वर्तमान में लोकसभा में राज्यों से निर्वाचित सदस्य कितने हैं, पाँच सौ चौबीस। तो ये बातें आप याद रखेंगे इस प्रकार से। उसके बाद हमारा अगला बिंदु है कि मूल संविधान में लोकसभा सीटों की संख्या 500 थी, यानी जो मूल संविधान है उसमें लोकसभा सीटों की जो संख्या रखी गई थी वो 500 रखी गई थी, जो कि समय समय पर बढ़ती चली गई। आज पाँच सौ बावन है अधिकतम, उस समय 500 रखी गई थी। उसके बाद हमारा अगला बिंदु है लोकसभा के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से होता है तथा अग्रता ही विजेता होता है। यानी कि जो लोकसभा के सदस्यों का जो चुनाव होगा वो प्रत्यक्ष रूप से होगा, यानी कि उसमें जो वोट डालने वाली होगी वो जनता होगी, और अग्रता ही विजेता से मतलब है जो आगे होगा वही विजयी होगा, वो चाहे एक वोट से आगे हो चाहे दस वोट से आगे हो। उसके बाद अगला बिंदु है हमारा, मतदान करने की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा किया गया। यानी कि पहले मतदान की आयु 21 वर्ष थी, बाद में घटाकर इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा कितनी कर दी गई, तो 18 वर्ष कर दी गई। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका कि मतदान की आयु कब घटाई गई, तो ये बात आप याद रखेंगे। उसके बाद हमारा अगला बिंदु है, लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। यानी कि यदि आपको लोकसभा का चुनाव लड़ना है तो आपकी न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। यही राज्यसभा में कितनी थी, तो 30 वर्ष थी। उसके बाद अगला बिंदु है, लोकसभा की अवधि पाँच वर्ष होती है, परंतु आपातकाल के समय लोकसभा की अवधि एक वर्ष के लिए बढ़ाई जा सकती है। देखिए, लोकसभा की अवधि पाँच वर्ष के लिए, लेकिन यदि देश में आपातकाल लगा दिया जाता है तो उस समय लोकसभा का जो कार्यकाल है वो एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। उसके बाद हमारा अगला बिंदु है, यदि लोकसभा का कोई सदस्य लगातार साठ दिनों तक अनुपस्थित रहता है तो उसका पद रिक्त हो जाएगा। मान लीजिए अगर कोई सदस्य लगातार साठ बैठकों में अनुपस्थित रहता है बिना सदन के सूचित किए, यानी जो सदन का अध्यक्ष है अगर उसे सूचना दिए बिना वो साठ बैठकों से अनुपस्थित रहता है तो उसका पद रिक्त मान लिया जाएगा। अगर वो सूचना दे के अनुपस्थित रहता है कि उसको बीमारी है, कुछ परेशानी है, तो उसका पद रिक्त नहीं होएगा बिना सूचना के अगर वो साठ बैठकों से अगर अनुपस्थित है ऐसी परिस्थिति में। इसी के साथ हमारे कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं कि लोकसभा का पहला गठन कब हुआ तो सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन में, पहली बैठक कब हुई तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन में, पहला अध्यक्ष कौन था तो जी वी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर, पहला उपाध्यक्ष कौन था तो अनंत शयनम अयंगर। लोकसभा का वर्तमान अध्यक्ष की बात करें तो कौन है? ओम बिरला। अगर वर्तमान उपाध्यक्ष की बात करें तो फिलहाल वर्तमान में कोई उपाध्यक्ष नहीं है अगर देखा जाए। उसके बाद है अगला बिंदु है हमारा बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से घटाकर छः वर्ष कर दिया गया था, परंतु चवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा पुनः पाँच वर्ष कर दिया गया। यानी कि जो लोकसभा है उसका कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया था, यानी पाँच वर्ष से कर दिया गया था छः वर्ष, लेकिन बाद में पुनः छः वर्ष से घटाकर पुनः पाँच वर्ष कर दिया गया था। अब अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष के बारे में बात करें तो लोकसभा का जो अध्यक्ष है और उपाध्यक्ष है दोनों जो है सदस्यों में से चुने जाएँगे। जो पाँच सौ तैंतालीस सदस्य हैं उन्हीं में से चुने जाएँगे। उनका कार्यकाल कितना होगा तो उनका कार्यकाल सेम पाँच ही वर्ष होगा। उसके बाद लोकसभा की विशेष शक्तियों के विषय में बात करें तो कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय लोकसभा का अध्यक्ष करता है। यानी अगर कोई बिल वो मनी बिल है या नहीं है, इसका जो निर्णय करने का अधिकार है वो लोकसभा अध्यक्ष के पास है। अभी हम आगे बात करेंगे विधेयक, चार प्रकार के विधेयक आते हैं, तो कौन कौन से विधेयक होंगे जो हमारी अगली क्लास होगी उसमें हम विधेयक के विषय में ही चर्चा करेंगे। उसके बाद बात करें तो संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक है उसकी जो अध्यक्षता करता है तो वो भी कौन करेगा, वो भी लोकसभा का अध्यक्ष ही करेगा। तो इसकी कुछ विशेष पावर्स थी। उसके बाद बात करें एक महत्वपूर्ण बिंदु की, गणपूर्ति कोरम के अभाव में सदन को स्थगित करने का अधिकार है। गणपूर्ति हिंदी में हो जाएगा, कोरम जो है इंग्लिश में हो जाएगा। गणपूर्ति कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस होता है। देखिए मान लीजिए लोकसभा में पाँच सौ तैंतालीस सदस्य है तो लोकसभा का एक कोरम है, गणपूर्ति है, यानी कम से कम लोकसभा में अगर पाँच सौ तैंतालीस का एक बटा दस यानी कि लगभग अगर चौवन सदस्य उस दिन होंगे, बात समझिए, अगर उस दिन चौवन सदस्य होंगे, चौवन या पचपन मान लीजिए आप एक बटा दस राउंड फिगर में लेकर चलेंगे, तो उस दिन अगर इतने सदस्य होंगे तो ही उस दिन जो है सदन जो है चलेगा।
अगर इससे कम होंगे सदस्य नहीं चलेगा। अगर यहाँ पर बात करें तो 245 का एक बटा दस की बात करें तो 25, तो अगर राज्यसभा में किसी दिन अगर 20 सदस्य आए हैं तो उस दिन राज्यसभा को स्थगित कर दिया जाएगा कि जो बैठक है उस दिन नहीं होगी। तो ये कोरम है, गणपूर्ति आपसे पूछ सकता है कि कोरम गणपूर्ति कितना होगा, तो एक बटे दस होगा सदन की बैठक, मतलब सदन के जितने भी सदस्य हैं। तो ये बात आप याद रखेंगे। उसके बाद ये आपको सूची दी गई है, तो इस सूची में बताया गया है कि किस राज्य में लोकसभा की कितनी सीटें हैं। जैसे अगर बात करें आंध्र प्रदेश में 25 हैं, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा 80 बताई गई हैं, मिजोरम में एक, अरुणाचल प्रदेश में दो, ये केंद्र शासित प्रदेश है हमारे दिल्ली में सात, जम्मू कश्मीर में पाँच, लद्दाख में एक, ठीक है। उसी के साथ इसमें कुछ दिया गया है किस राज्यों में मान लीजिए अनुसूचित जाति एससी है, तो मान लीजिए एससी के लिए जो सीट आरक्षित है, मान लीजिए जैसे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश में साठ सीट है एससी के लिए, बिहार में छः हैं, अगर बात करें मणिपुर में एक भी नहीं है, ये एसटी है, एसटी के लिए जो सीटें हैं, तो ये बताया गया। ये महत्वपूर्ण नहीं है अधिकतर, अगर आप ये याद कर लो किस राज्य में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, उसमें भी अधिकतर उत्तर प्रदेश का बुझा जाता है, ये बिहार, ये जो उत्तर प्रदेश से मतलब लगते हुए राज्य है। तो आप एक बार नज़र दौड़ा लोगे इस पर, आप एक बार देख लोगे इसे, ठीक है। तो हमारा इससे पहले हमने राज्यसभा पढ़ी थी, ये हमारा हो गया लोकसभा। इसके बाद जो हमारी कल क्लास होगी उसमें हम जो संसद है, मतलब उसमें जो बिल लाए जाएंगे, प्रस्ताव लाए जाएंगे, कैसे प्रस्ताव पास होंगे, कैसे कानून बनने की प्रक्रिया होगी, उन सभी बातों पर चर्चा की जाएगी। तो पीडीएफ जो है उसके लिए आपको Test Kitab के नाम से चैनल है टेलीग्राम पे, उसे ज्वाइन करना होगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।